Hi guys, welcome back to my channel Parvez mobile master. दोस्तों हमारे पास आया है Samsung A14 5G, जिसका इस वीडियो में हम आपको चार्जिंग सब पीसीबी रिप्लेस करते हुए दिखाएंगे। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों जैसे आपने कैमरे पे देखा कि हमने मोबाइल का बैक पैनल हटा दिया और ओपनर के सहारे कैमरे लेंस हटाने के बाद उसका फिंगरप्रिंट का पत्ता हमने आउट कर दिया है। अब स्क्रू ड्राइवर के सहारे हम सब बोर्ड के ऊपर लगे हुए स्क्रू और प्लेट जो सील्ड होती है उसको हम हटा रहे हैं। तो दोस्तों उसके अंदर जो स्क्रू लगे हुए होते हैं सब हम स्टेप बाय स्टेप आउट कर रहे हैं और अपने एक साइड पे रखते जा रहे हैं, ताकि हमें वापस स्क्रू लगाते वक्त ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, स्क्रू ढूंढना पड़े। तो दोस्तों सील्ड हटाने के बाद अब हमारा ये सब बोर्ड के ऊपर जो एक स्क्रू लगा होता है वो भी हमने स्क्रू हटा दिया है। तो दोस्तों अब ओपनर के सहारे हमने उसका फोल्डर का चार्जिंग पत्ता और नेटवर्क वायर दोनों हटा दी हैं, आसानी से हटा देते हैं इसको आराम से। और दोस्तों ये हमारा सब बोर्ड हमारे हाथ में आ गया। अभी दोस्तों हमारे हाथ में नया सब बोर्ड, जो हमारा ये ओरिजिनल Samsung A14 5G का सब बोर्ड होता है, जो हम अब इसकी फोल्डर फ्रेम पे फिट कर देंगे। तो दोस्तों हमारे हाथ में ये नया सब बोर्ड देख रहे हैं आप, ए वन कंडीशन एकदम फ्रेश। तो दोस्तों हम इसको वापस नए सब बोर्ड को ओल्ड सब पीसीबी के जगह फिट कर रहे हैं। तो हमने अपना चार्जिंग वाला पत्ता लगा दिया। पत्ता लगाने के बाद हमारे जो नेटवर्क के वायर होते हैं दोनों, वो दोनों हम स्टेप बाय स्टेप चिमटी के सहारे से उनको लगा रहे हैं। तो दोस्तों हमने बड़े प्यार से आसानी से हमने इन दोनों क्लिपों को लगा दिया है। और लगाने के बाद अब हम सब बोर्ड के ऊपर लगे हुए फ्रेम को हमने वापस लगा दिया है और स्क्रू ड्राइवर हम वापस उस पर स्टेप बाय स्टेप फिट कर देंगे। तो दोस्तों जैसे आपने देखा कितनी आसानी ट्रिक से हमने इसका पुराना सब बोर्ड निकाल फेंका और नया सब बोर्ड हमने फिट कर दिया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी और उम्मीद करता हूँ कि ये जिस टॉपिक पे हमने वीडियो बनाई ये टॉपिक आपको समझ भी आया होगा। तो दोस्तों अब स्क्रू लगाने के बाद हमने वापस अपना फिंगरप्रिंट पत्ते का कनेक्टर कनेक्ट कर दिया है और साथ ही जो हमारे कैमरा लेंस होते हैं उन कैमरा लेंसों को लगाने के बाद हमने बैक पैनल अच्छे से फिट कर दिया। तो दोस्तों अब हमने सिम कार्ड डालने के बाद हमने मोबाइल ऑन हुआ और ऑन होने के बाद हमने charging USB type C connect किया। तो दोस्तों देखिए हमारी ये चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों जैसे आपने देखा कि यह हमारे हाथ में ओल्ड सब पीसीबी है और हमने कितनी आसानी ट्रिक से अपना ये।